Rajasthan में मौसम तो परिवर्तित हो गया, गर्म हवाओं के थपेड़े भी चल रहे हैं, लेकिन Chambal के पानी को लेकर टकरार शुरू हो चुकी है। दरअसल Bhilwara में Chambal के पानी को लेकर Congress और BJP मुद्दा बनाने में लगी है। आपको बता दें, इस सीट पर Congress की ओर से पूर्व विधानसभा अध्यक्ष cp jhoshi को मैदान में उतारा गया है, तो BJP की ओर से damodar aggarwal को मैदान में उतारा गया है। दोनों ही Chambal के पानी को का मुद्दा बनाकर जनता के बीच में जा रहे हैं। अब ये Chambal के पानी को लेकर जनता का मन तो टटोलने की कोशिश की जा रही है। आपको बता दें, दो हज़ार नौ में भी Chambal के पानी का मुद्दा लेकर cp jhoshi मैदान में उतरे थे और उनको जीत मिली थी। तो cp jhoshi भली भांति जानते हैं कि इस मुद्दे को वापस अगर बुनाया जाएगा लोकसभा चुनाव में तो जनता कहीं ना कहीं उनके पक्ष में वोट करेगी। वहीं damodar aggarwal भी Chambal के पानी का मुद्दा हो या फिर रोजगार की बात हो, भ्रष्टाचार खत्म करने की बात हो, लोकल मुद्दों को लेकर जनता का मन टटोलने में लगे हुए हैं। वहीं cp jhoshi भी किसानों के जो राशि मिलने वाली थी उसको बढ़ाने की बात उनकी ओर से की जा रही है। लेकिन यहाँ इस वक्त Bhilwara की सीट पर Chambal का पानी सबसे पहला मुद्दा बन चुका है। हाईवे का मुद्दा भी छाया हुआ है। इस मुद्दे को लेकर cp jhoshi लगातार जनता का मन टटोल रहे हैं और Congress पार्टी के पदाधिकारी भी अलग मुद्दे बनाने में लगे हैं। अगर जीत कर आएंगे तो निश्चित तौर पर Chambal का पानी मिलेगा। Chambal के पानी को लेकर जिस तरह की समस्या आ रही है उसके निस्तारण के वादे किए जा रहे हैं। शीर्ष नेतृत्व लगातार, चाहे वो Congress का हो चाहे BJP का हो, यहाँ पर जनसभाओं के माध्यम से कई तरह के वादे जनता से किए जा रहे हैं। आपको बता दें, इस सीट पर पहले Congress की ओर से किसी और उम्मीदवार को उतारा गया था, लेकिन ब्राह्मण समाज की नाराजगी के चलते cp jhoshi को मैदान में उतारा गया ताकि ब्राह्मण वोट भी Congress के पाले में आ सके। cp jhoshi हालांकि पुरजोर तरीके से मैदान में तो उतर गए हैं, लेकिन सामने damodar aggarwal भी हैं, जिनको भी राजनीति का अच्छा अनुभव है। अनुभव तो cp jhoshi के पास भी है। इस अनुभव को बुलाने की कोशिश की जा रही है, बुलाने के साथ साथ ही जनता के बीच में भी जा रहे हैं। प्रदेश स्तर पर तो देखिए अलग अलग सर्वे होते हैं, शीर्ष नेतृत्व की ओर से भी सर्वे कराए जा रहे हैं। cp jhoshi एक रिपोर्ट कार्ड उनकी ओर से तैयार कर लिया गया है मुद्दों का, जिसमें सबसे पहले Chambal का पानी है, क्योंकि गर्मी लगातार बढ़ती जा रही है और ऐसे में Rajasthan में पानी की किल्लत साफ तौर पर देखने को मिलती है। इस पानी की किल्लत से निजात दिलाने के लिए इस मुद्दे को बुनाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि जनता भी जानती है कि भीषण गर्मी में पानी की किल्लत आती है। दर्जनों किलोमीटर दूर यूँ कह सकते हैं कि जहाँ पानी के लिए लोगों को पैदल जाना पड़ता है, तो ऐसे में पानी का मुद्दा सर्वप्रथम दोनों ही पार्टियों की ओर से उठाया गया है। अब कौन सी पार्टी Chambal के पानी को लेकर सफल हो पाती है, ये भी देखने वाली बात होगी। Basant Pandey, T V nine, Jaipur.